Guys welcome back to my channel itsfabkitchen में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं मशरूम दो प्याजा की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और आज हम बहुत सिंपल मसालों के साथ आज इसे बनाएँगे, जिसे खा के एकदम रेस्टोरेंट जैसा खाने का फील होगा। तो चलिए हम बनाते हैं मशरूम दो प्याजा की रेसिपी। और मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ पे हम लिए दो पैकेट मशरूम लिए हैं। यहाँ पे हम बॉटम मशरूम का यूज किए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप चाहे तो आपके पास जो भी मशरूम है आप वो यूज कर सकते हैं। तो इसका हम थोड़ा सा इसका पीछे का पार्ट्स काट लिए हैं। आप एक बार ऐसे ही बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे मशरूम को कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मशरूम काफ़ी बड़ा था तो छोटा-छोटा टुकड़ा में हम चार टुकड़ा काटे हैं। अगर आपका मशरूम मीडियम साइज का है तो आप इसे दो टुकड़ों में ही काटें। साइज आप अपने अकॉर्डिंग काट सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। तो यहाँ हम सारे मशरूम को कट कर लिए हैं। तो यहाँ पे हम पतीला लेंगे और पतीले में हम सारे मशरूम को डाल लेंगे और इसमें गर्म पानी ऐड कर लेंगे, जिससे मशरूम में जितना भी गंदा होगा वो निकल आएगा एकदम अच्छे से। तो यहाँ पे टैप कर देते हैं पानी में और 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। तो 10 मिनट हो गया और देखिए कितना गंदा निकल रहा है मशरूम में। तो वो सारा स्ट्रेन कर लेंगे इसका पानी को। और अब मशरूम अच्छे से एक बार और पानी से धो लिए और देखिए कढ़ाई में तेल ले लिए हैं, दो बड़ा चम्मच तेल लिए और बहुत अच्छे से गर्म होने देंगे। और इसमें हम प्याज का पेटल्स हल्का सा फ्राई करेंगे। एक प्याज का पेटल्स लिए, उसको हम पहले अच्छे से फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे जिससे प्याज सॉफ्ट हो जाएगा। दो मिनट के लिए ही करना है इसे फ्राई। तो, तो सारे प्याज को निकाल लिए हैं और।
और थोड़ा सा ऐड कर देंगे ऑयल को। और इसमें हम एक चम्मच शाही जीरा डालेंगे, तीन हरी मिर्च डालेंगे और इसको भी दो सेकंड के लिए सौटे कर लेंगे। और यहाँ पे बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। यहाँ पे हम पाँच प्याज का यूज किए हैं, मीडियम साइज़ का प्याज था, इसको हम बारीक काट लिए थे। और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। तो इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ही डालें। तो प्याज का कलर चेंज हो गया है, गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो इसमें मसालों में हम ऐड करेंगे दो छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच अदरक का पेस्ट, एक बड़ा चम्मच जीरा मरीच धनिया का पाउडर, एक बड़ा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। काश्मीरी लाल मिर्च से यहाँ पे कलर बहुत अच्छा आएगा, एकदम रेस्टोरेंट जैसा। तो मसाला को हम सारे को मिला लेंगे, अच्छे से फ्राई कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, इतना ही करेंगे जिससे इसका कलर ज़्यादा जले ना। तो यहाँ पे हम आँच को एकदम मीडियम रखे हैं। इसमें हम ऐड करेंगे एक टमाटर का प्योरी ऐड करेंगे। तो हम टमाटर को मसालों के साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे और तब तक फ्राई करेंगे जब तक कच्चापन टमाटर का नहीं निकल जाता है। पाँच मिनट में टमाटर अच्छे से फ्राई हो जाएगा मसाला के साथ। मसाला फ्राई हो गया, ऑयल सेपरेट हो गया। तो हम इसमें डालेंगे जो सबसे इम्पोर्टेंट और इस रेसिपी का मेन चीज़ है, काजू का पेस्ट। काजू को हम चार पाँच काजू को पानी में भिगो के रख दिए थे आधे घंटे के लिए और इसको पेस्ट बना लिए हैं। और सारे काजू को हम डाल लेते हैं, इसमें पानी भी डाल के थोड़ा सा भी वेस्ट नहीं करते काजू को। तो बस सारे मसाले के साथ मिला लेंगे और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्राई हो रहा है मसाला, इसमें देखिए ऑयल कितना सेपरेट हो गया है, एकदम अलग हो गया ऑयल। तो मसाला फ्राई हो चुका है। तो हम इसमें दो बड़ा चम्मच इसमें ऐड करेंगे फ्रेश क्रीम, घर का ही मलाई ऐड करेंगे।
इससे अच्छा कलर भी आएगा और इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो मलाई ज़रूर डालें। तो इसको हम फ्राई कर लेंगे, पाँच से दस मिनट के लिए फ्राई करेंगे जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए। फ्राई हो चुका है मसाला, तो इसमें हम ऐड करेंगे जो मशरूम अच्छे से वॉश करके रखे थे। तो मशरूम ऐड करके यहाँ पे हम एक चम्मच गरम मसाला डाले हैं। यहाँ पे होममेड ही डालें आप, कोई भी सा भी गरम मसाला ऐड कर सकते हैं। तो अब हम इसको अच्छे से मशरूम के साथ दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई कर लिए तो देखिए फ्राई हो गया। तो हम इसमें प्याज जो
जो फ्राई किए हैं।
तो इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो अब इसमें हम पानी ऐड कर लेते हैं। मसाला काफ़ी फ्राई हो गया, अब इससे ज़्यादा हम फ्राई नहीं करेंगे। तो यहाँ पे आधा कप पानी पहले डाल लेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी ऐड नहीं कीजिएगा, जिससे ग्रेवी लूज हो जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर लेते हैं। तो हमको इतना ही ग्रेवी चाहिए, इसका थिक ग्रेवी रहता है, ज़्यादा ही एकदम अच्छा लगता है। तो हम इसमें कसूरी मेथी डाल लेंगे, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो ये ज़रूर डालें। तो बस इसको पाँच मिनट के लिए ढक के आँच पे रख देंगे और मेरा पनीर मशरूम दो प्याजा बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए यहाँ मशरूम दो प्याजा बन के तैयार हो गया और ये आप किसी पे भी आप पूरी रोटी, नान किसी पे भी आप खा सकते हैं।